छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने प्रदेश में गोधन न्याय योजना शुरू करने के बाद एक साल पूरे होने पर कहा कि अपने आने वाले सालों में छत्तीसगढ़ जैविक राज्य के रूप में स्थापित होगा। उन्होंने कहा, गोधन न्याय योजना में गौपालक और किसानों के साथ साथ गोबर बेचने वाले भूमिहीन लोगों को भी आय का एक नया जरिया उपलब्ध कराया है। इस योजना के माध्यम से महिला स्व सहायता समूहों की लगभग अस्सी हजार महिलाएं भी आत्मनिर्भरता की राह पर आगे बढ़ रही हैं। सीएम ने कहा कि प्रदेश में गोधन न्याय योजना की शुरुआत पिछले एक साल हरेली के त्योहार के अवसर पर 20 जुलाई से शुरू हुई थी। योजना के इस वर्ष पूरे होने पर मुख्यमंत्री ने पशुपालकों और प्रदेशवासियों को बधाई और शुभकामनाएं दी। वहीं सीएम ने कार्यक्रम में गोधन न्याय योजना के तहत गोबर संग्रहण, स्व सहायता समूह, गौठान समितियों को लाभांश और प्रोत्साहन राशि के रूप में 31 करोड़ से ज्यादा की राशि बांटी। इस मौके पर कृषि मंत्री रविंद्र चौबे ने कहा, गोधन न्याय योजना गरीबों के लिए एक महत्वपूर्ण योजना, योजना है। ये योजना प्रदेश के विकास में भी महत्वपूर्ण साबित होगी। कार्यक्रम में कई मंत्री और वरिष्ठ अधिकारी भी शामिल हुए।